क्या आपने Banana Modak कभी ट्राई किया है? नहीं किया तो आप करके देखिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। बनाना बहुत ही आसान है। गणपति बप्पा के लिए मोदक बना रहे हैं तो मोदक तो बहुत तरह से बनाया जाता है। आप केला और नारियल से भी मोदक बना सकते हैं। तो आज मैं आपके साथ केला का मोदक की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। पके हुए केला से बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट मोदक बनके तैयार होता है। तो ये देखिए, थोड़े से मेरे पास केला है, पका हुआ है। तो इस तरीके से पका हुआ केला लीजिएगा, थोड़ा सा अंदर से सॉफ्ट होना चाहिए तो बहुत ही बढ़िया आपको मैश करने में आसानी होगी। तो केला को हम छील लेते हैं और इसको हम अच्छे से मैश कर लेते हैं। तो आप ज़्यादा मोदक बना रहे हैं तो ज़्यादा केला का यूज़ करिएगा, कम बना रहे हैं तो कम केला का यूज़ करिएगा। दो बैच में आपको केला को मैश करना है। एक ही बार में आप केला को मैश करके सारा रख लेंगे ना तो थोड़ी देर में काला पड़ने लगेगा। तो दो बैच में हम केला को मैश करेंगे। अभी हम Stuffing के लिए एक केला को मैश कर रहे हैं। तो इस तरीके से बढ़िया से फॉक से मैं मैश कर ली। अब हम गैस के तरफ चलते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया से एकदम मैश हो गया है, इसलिए मैं बोली थी थोड़ा सा ज़्यादा पका हुआ केला लीजिएगा। तो ये देखिए बढ़िया से मैश हो गया। तो अब हम गैस की तरफ चलते हैं। गैस पे मैं कढ़ाई डाल के रखी हूँ। इसमें मैं आधा चम्मच जितना घी डाल दी। इसमें घी भी बहुत कम लगता है इस मोदक में और बहुत ज़्यादा टेस्टी ये मोदक बन के तैयार होता है। तो घी डालने के बाद हम केला जो मैश करके रखे थे उसको डाल देंगे और इसी के साथ आधा कप के जितना Desiccated coconut भी डाल देंगे। थोड़ा सा मिठास के लिए मैं गुड़ को ग्रेट करके रखी थी उसको डाल रही हूँ। आप चाहे तो थोड़ा सा चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन कम ही डालेगा क्योंकि केला भी बहुत मीठा होता है, Desiccated coconut भी मीठा होता है, तो इसमें मीठा बहुत कम डालेगा। तो मैं गुड़ को ग्रेट करके रखी थी उसको डाल, बस दो ही चम्मच जितना मैं गुड़ को ग्रेट करके रखी थी उसको डाली हूँ। और ये देखिए थोड़ी देर हम इसको पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए। केला में जो मॉइस्चर है और गुड़ का जो पानी छूटेगा वो सूख जाना चाहिए। बस इस तरीके से ये डो फॉर्म में आ जाएगा। फिर आप गैस बंद कर दीजिए क्योंकि ये ठंडा होने के बाद थोड़ा सा और ये हार्ड हो जाएगा। अभी आपको सॉफ्ट दिख रहा होगा पर ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। अभी मैं इसको एक बाउल में निकाल ली, फिर से मैं गैस पे कढ़ाई डाल दी और फिर से मैं आधा चम्मच जितना घी डाल रही हूँ। अभी मैं इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट को काट के रखी हूँ, इसको भून लेती हूँ। पहले ही मैं भून लेती पर मैं पहले केला डाल दी थी तो इसलिए थोड़ा भूल गई, इसलिए मैं अभी कर रही हूँ। आप चाहे तो पहले ड्राई फ्रूट को भून के निकाल लीजिएगा, फिर आप मैश किया हुआ केला डालिएगा। तो इस तरीके से भी कर सकते हैं या फिर बाद में भी आप इसमें भून के रख सकते हैं ड्राई फ्रूट। तो ड्राई फ्रूट में मैं काजू, बादाम और किशमिश रख रही हूँ। तो अभी मैं काजू बादाम को थोड़ी देर के लिए भून लेती हूँ, उसके बाद लास्ट में मैं किशमिश डालूंगी क्योंकि किशमिश बहुत जल्दी भून जाता है। तो ये देखिए काजू बादाम जब थोड़ा सा भून जाए फिर आप इसमें किशमिश डाल लीजिए और किशमिश डालने के बाद कुछ सेकेंड के लिए और भून लीजिए। किशमिश जब थोड़ा सा फूल जाए फिर आप ड्राई फ्रूट को निकाल लीजिए। तो ये देखिए सारे ड्राई फ्रूट भून गए हैं, किशमिश भी थोड़ा सा फूल गया है। तो ये जो केला जो हम भून के रखे थे ना, इसी में ये ड्राई फ्रूट को डाल लेंगे। तो इसी के लिए Stuffing के लिए ही मैं ड्राई फ्रूट को भूनी थी तो इसमें मैं डाल ली। अभी मैं इसको ठंडा होने देती हूँ। अब आप देखिए मैं गैस पे दूसरा कढ़ाई डाल ली क्योंकि थोड़ा सा बड़ा हमें चाहिए।
तो इसमें हम एक से डेढ़ चम्मच जितना घी डालेंगे। अब हम इसमें एक छोटी कटोरी सूजी डाल दिए हैं और गैस का फ्लेम बिल्कुल कम करके सूजी को भूनना है। चार पाँच मिनट के लिए सूजी को भूनिएगा। सूजी का कलर चेंज नहीं होना चाहिए, बस सूजी अच्छे से भून जाना चाहिए। बहुत ही बढ़िया से सूजी में से खुशबू आने लगेगी और सूजी जो थोड़ा सा फूला फूला दिखने लगेगा और वाइट भी दिखने लगेगा। तो इस तरीके से अच्छे से सूजी भून जाता है। इसमें हमें कलर नहीं आने देना है। आप देख सकते हैं सूजी फूला फूला दिख रहा है और थोड़ा सा वाइट भी हो गया है। तो अब मैं इसमें फिर से केला डालूँगी। तो अभी मैं दो केला को मैश करके रखी हुई हूँ। ये देखिए सूजी के साथ हम केला को डाल देते हैं। मैश किया हुआ केला डालिएगा और इसको भी हम थोड़ी देर के लिए सूजी के साथ पका लेंगे। गैस का फ्लेम अभी भी कम ही है, सूजी पहले से ही भुना हुआ है। केला डाल के थोड़ा सा भूनेंगे तो केला भी पक जाएगा सूजी के साथ। ऐसे भी पका हुआ केला है तो ऐसे ही खाते हैं, पर थोड़ा सा इसको सूजी के साथ भून लेने से अच्छा फ्लेवर आएगा। तो ये देखिए दो से तीन मिनट केला डालने के बाद सूजी को मैं और भून ली, बहुत ही बढ़िया से इसमें से खुशबू आने लगा है। तो अब हम चीनी डालेंगे। तो चीनी थोड़ा कम ही डालेंगे। एक कटोरी सूजी लिए थे तो आधा कटोरी से थोड़ा सा एक चम्मच जितना ज़्यादा मैं डाली हूँ, क्योंकि केला है तो केला भी मीठा होता है और चीनी बहुत ज़्यादा डाल देंगे तो बहुत मीठा हो जाएगा। और अंदर का Stuffing भी हम डालेंगे इसमें तो बहुत मीठा मोदक ना हो, इसलिए थोड़ा सा कम ही डाल रहे हैं। अगर आप Stuffing वाला नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा चीनी का मात्रा बढ़ा सकते हैं। तो मैं एक कटोरी सूजी के लिए आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा चीनी डाली हूँ। अभी मैं तीन चार चम्मच जितना Desiccated coconut भी डाल दी, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा इस मोदक में, क्योंकि सूजी का सिर्फ हमें टेस्ट नहीं चाहिए, केला के साथ और भी कुछ डालना होगा। तो आप इसमें थोड़ा सा Desiccated coconut ज़रूर डालिएगा। केला वाला मोदक जो होता है ना, उसमें Desiccated coconut बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये देखिए थोड़ा देर मिलाने के बाद अब मैं इसमें एक कटोरी दूध और एक कटोरी पानी डाली हूँ। एक कटोरी सूजी के लिए आपको दो कटोरी पानी ही सिर्फ लेना है, या फिर एक कटोरी दूध एक कटोरी पानी मिला के डाल सकते हैं, या फिर दो कटोरी दूध भी डाल सकते हैं। तो आपको जो पसंद हो वो डाल सकते हैं। मैं एक कटोरी दूध और एक कटोरी पानी डाल दी। दूध या फिर पानी जो आप इसमें डालेंगे ना, वो थोड़ा सा गुनगुना करके डालिएगा। गुनगुना दूध या पानी डालने से सूजी जो है ना चिपचिपा नहीं होगा। आप हलवा अगर बना रहे हैं तो भी थोड़ा सा गर्म करके डालिएगा पानी या दूध, या फिर मोदक के लिए भी बना रहे हैं तो थोड़ा सा गर्म करके डालिएगा। इस तरीके से जब आप बनाएंगे ना तो चिपचिपा नहीं बनेगा, बहुत ही बढ़िया से दानेदार बन के तैयार होगा। तो ये देखिए अच्छे से मैं मिला ली। अभी मैं गैस का फ्लेम मीडियम कर देती हूँ। अभी मैं बहुत कम करके रखी थी क्योंकि सूजी भी बहुत गर्म था भूनते भूनते, और इसमें थोड़ा सा गुनगुना दूध और पानी डालने से ना बहुत ज़ोरों की छींटा उड़ती है, तो इसलिए बहुत कम कर दीजिए गैस का फ्लेम या फिर बंद कर दीजिए। फिर आप इसमें दूध या पानी जो डालना चाहते हैं वो डाल लीजिए। उसके बाद आप गैस का फ्लेम मीडियम कर लीजिए और या फिर हाई भी कर सकते हैं, लेकिन हाई करके पकाइएगा ना तो छींटा पड़ने का डर रहता है। मीडियम करके आप इसे थोड़ी देर के लिए पका लीजिए। थोड़ी देर पकाने के बाद सूजी जो है ना, दूध या पानी जो आप डाल रहे हैं वो सारा एब्जॉर्ब कर लेगा।
और तुरंत ही ये गाढ़ा भी होने लगेगा। तो ये देखिए गाढ़ा होने लगा है, लम्स इसमें बिल्कुल भी नहीं पड़ता है। अभी जो आपको ये दिख रहा है ना केला जो मैं मैश करके डाली थी, वही आपको छोटे-छोटे से टुकड़ा दिख रहा है, क्योंकि मैं फोक से मैश की थी केला को, तो अच्छा से तो मैश हो गया था, पर ये सूजी में डालने से थोड़ा सा उसका दाना दाना दिख रहा है। तो इस तरीके से बढ़िया से स्पैचुला से मिला लीजिएगा, बढ़िया से मिल जाता है। ये देखिए तीन चार मिनट पकाने के बाद सूजी जो है सारा दूध और पानी को एब्जॉर्ब कर लिया है और बढ़िया से गाढ़ा भी हो गया है। तो इस तरीके से अच्छे से गाढ़ा हो जाए, फिर आप इसमें फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर डाल लीजिए या फिर केसर के धागे हैं तो दूध में घोल के उसको भी डाल सकते हैं। तो मैं इसमें फ्रेश इलायची का दाना निकाल के क्रश करके डाली हूँ, बहुत ही बढ़िया सा खुशबू और टेस्ट आता है। अच्छे से डाल के मिला लेंगे। उसके बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे क्योंकि ये बहुत ही बढ़िया से एकदम डो फॉर्म में आ गया है। और ठंडा होने के बाद इससे भी थोड़ा सा और ये सेट हो जाएगा। तो गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसको हम ढक के ठंडा होने देंगे। ऐसे ही नहीं खुला में ठंडा होने दीजिएगा, नहीं तो इसके ऊपर पपड़ी जम जाएगा। तो ये देखिए Stuffing के लिए जो हम केला भून के रखे थे और ड्राई फ्रूट को भून के इसमें डाले थे, ये भी ठंडा है। तो अभी हम इसको अच्छे से मिला लेते हैं क्योंकि ड्राई फ्रूट हम ऊपर से भून के रखे थे। आप चाहे तो इसमें भी आप थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल सकते हैं। तो अच्छे से मिला लेने के बाद छोटे-छोटे इसके बॉल्स बना लेते हैं। इस तरीके से बॉल्स बना के रख लेने से बार-बार आपको हाथ धोने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और काम भी आसान हो जाता है। तो ये जो सारा Stuffing है ना, इसका हम छोटा-छोटा सा इस तरीके से बॉल बना के रख लेंगे। ये देखिए, तो अभी हमारा ये जो डो बना के रखे थे ना मोदक के लिए, ये भी थोड़ा सा ठंडा हो गया है। बिल्कुल ठंडा नहीं हुआ है, अंदर से थोड़ा सा गर्म ही है, पर हाथ से छूने लायक ही हो गया है। ये देखिए मैं बॉल्स बना के दिखा रही हूँ, अच्छे से बाइंड हो रहा है। तो ठंडा होने के बाद मैं बोली थी ना और अच्छे से सेट हो जाता है, क्योंकि इसमें Desiccated coconut सूजी है, तो ये ठंडा होने के बाद और ड्राई हो जाता है। तो मोदक मोल्ड में मैं थोड़ा सा घी लगा के ग्रीस कर ली और इसमें हम ये मिश्रण डाल के और बढ़िया से मोदक बना लेते हैं। बहुत जल्दी फटाफट से हो जाता है। अगर मोल्ड ना हो तो हाथ से भी आप बना सकते हैं या फिर लड्डू का शेप दे सकते हैं और उसमें Stuffing डाल के बढ़िया से लड्डू का शेप भी दे सकते हैं, या फिर हाथ से मोदक का शेप दे दीजिए और फोक से या फिर टूथपिक से उसके ऊपर मोदक का डिज़ाइन दे दीजिए। तो ऐसे भी बना सकते हैं। मोल्ड है तो इस तरीके से बना लीजिएगा। Stuffing वाला एक बॉल डाल दीजिएगा अंदर में और ऊपर से लॉक कर दीजिएगा। बढ़िया से अंगूठा से दबा दबा के अंदर तक अच्छे से सेट कर लीजिएगा। उसके बाद इसको खोल के और निकाल लीजिएगा। बहुत ही ईजिली और बहुत सुंदर सा मोदक का डिज़ाइन बनता है। तो ये जो मोल्ड है ना थोड़ा सा बड़ा है, इसलिए इसमें बड़ा बड़ा मोदक बनता है। पर हाँ, बड़ा मोल्ड जो रहता है ना उसमें डिज़ाइन बहुत ही बढ़िया से आता है। छोटा मोल्ड अगर रहेगा तो इतना बढ़िया से उसमें डिज़ाइन नहीं आएगा, पर बड़ा मोल्ड में बहुत ही बढ़िया से इस पर डिज़ाइन आता है। ये देखिए कितना सुंदर ये देखने में लग रहा है।
और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। केला के साथ Desiccated coconut का कॉम्बिनेशन बहुत गजब का लगता है और खाने पे पता नहीं चलेगा कि इसमें सूजी भी डाला हुआ है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाना तो बहुत आसान है ही। आपने देखा कितना आसानी से ये मोदक बन के तैयार हो जाता है और कम से कम इंग्रेडिएंट में। इसमें ना तो मिल्क पाउडर डालने की ज़रूरत पड़ेगी, ना मावा की, और घी भी बहुत कम डाले हैं। दूध आप अपने पसंद से थोड़ा सा डाल सकते हैं या पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं। तो आपने देखा सिर्फ केला, गुड़, चीनी और थोड़े से घी और सूजी से ये मोदक बन के तैयार हुआ है। बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है। आप लोग एक बार ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो ये देखिए इसी तरीके से मैं सारा मोदक बना लेती हूँ, फटाफट से बन जाएगा क्योंकि मैं मोल्ड से बना रही हूँ तो इसे बनाना बहुत ही आसान हो जाता है। तो आप लोग ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। मावा का मोदक, पनीर का मोदक तो बहुत आप लोग ने बनाया होगा। इस तरीके से केला का भी मोदक बना के देखिएगा। मैं भी फर्स्ट टाइम बनाई हूँ, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगा था खाने में। तो ये देखिए सारा मोदक मैं बना के रख ली। कितना सुंदर ये देखने में लग रहा है, उतना ही टेस्टी ये खाने में होता है। इसमें Desiccated coconut और केला का ज़्यादा टेस्ट आता है।